आज मैं पूना का फेमस खट्टा मीठा तीखा मज़ेदार लक्ष्मी नारायण चिवड़ा की रेसिपी शेयर करूंगी और ये चिवड़ा बहुत ही आसानी से और झटपट बन जाता है। तो शुरू करते हैं बनाना। तवे पर मैंने दो बड़ा चम्मच खड़ा धनिया, दो बड़ा चम्मच सौंफ और एक बड़ा चम्मच ज़ीरा लिया है। इसे हल्का हल्का खुशबू आने तक भून लेंगे। ज़्यादा ना भूने, नहीं तो टेस्ट ख़राब हो जाएगा। अब इसे थोड़ा ठंडा होने के बाद मिक्सर में डाल देंगे। अब इसमें पाँच बड़ा चम्मच शक्कर ऐड करेंगे। आधा छोटा चम्मच हींग, आधा छोटा चम्मच हल्दी पाउडर, एक छोटा चम्मच अमचूर पाउडर, एक छोटा चम्मच लाल मिर्च का पाउडर, ढाई से तीन छोटा चम्मच आपके टेस्ट के हिसाब से नमक ऐड करके पीस लेंगे। तो चिवड़े के लिए टेस्टी खट्टा मीठा तीखा पाउडर तैयार है। ये मैंने फ्राई करने के लिए नेट ली है, ये आपको ऑनलाइन मिल जाएगी। यहाँ मैंने 200 ग्राम मूंगफली ली है, इसे मैं दो बैचेस में फ्राई करूँगी। कढ़ाई में तेल इतना डालना है कि नेट इसमें आधी डिप हो जाए। तेल अच्छे से गर्म करने के बाद फ्लेम को मीडियम कर देंगे और मूंगफली फ्राई करेंगे। बीच बीच में मूंगफली को टॉस करते जाएं। कोई भी चीज़ चिवड़े में ओवर फ्राई नहीं होना चाहिए, नहीं तो चिवड़े का टेस्ट कड़वा हो जाएगा। तो ये मूंगफली बहुत अच्छे से फ्राई हो गई है, बहुत ज़्यादा इसका कलर डार्क नहीं करना है। ऐसे ही मूंगफली का दूसरा बैच भी फ्राई कर लेंगे। मूंगफली फ्राई करने के बाद एक से दो मिनट लो फ्लेम पर 50 ग्राम भुने चने फ्राई करेंगे। कलर जैसे ही चेंज होना शुरू हो जाए तुरंत प्लेट में निकाल लेंगे। तो चनों का रंग हल्का सा चेंज हो गया है, इसे तुरंत बाहर निकाल लेंगे और नेट में से भी तेल को अच्छे से निकल जाने दें। अभी मैंने 50 ग्राम सूखे नारियल को पतले पतले स्लाइसेस में कट कर लिया है। लो टू मीडियम फ्लेम पर हल्का गोल्डन कलर आने तक फ्राई करेंगे। इसका कलर ज़्यादा डार्क नहीं करना है, नहीं तो नारियल कड़वा हो जाएगा और ठंडा होने के बाद नारियल का रंग और डार्क हो जाएगा, जो दिखने में अच्छा नहीं लगेगा। तेल को नेट में से अच्छी तरह से निकाल दें और उसके बाद नारियल को प्लेट में डाल दें। अब ये मैंने 40 ग्राम बादाम लिए हैं। बादाम को मैंने दो भागों में कट कर लिया है। इसे भी हल्का सा कलर चेंज होने तक फ्राई कर लेंगे। फ्लेम को लो पर ही रखें। तो ये बादाम भी फ्राई हो गए हैं। 40 ग्राम काजू को मैंने दो भागों में कट कर लिया है। इसे भी लो फ्लेम पर हल्का गुलाबी कलर आने तक फ्राई कर लेंगे। तो काजू भी फ्राई हो गए हैं। अब यहाँ मैंने 30 ग्राम किशमिश ली है, इसे लो फ्लेम पर फ्राई कर लेंगे। जैसे ही सारी किशमिश फूल जाए इसे तुरंत बाहर निकाल लें। ये मैंने 10 हरी मिर्चों को कट कर लिया है, इसे भी अच्छे से फ्राई कर लेंगे। तो मिर्च अच्छे से फ्राई हो गई है। अब ये मैंने 25 से 30 किलो लहसुन को मोटा मोटा कूट लिया है। ब्राउन कलर आने तक इसे फ्राई करेंगे। लहसुन काला ना हो इस बात का ध्यान रखें। तो लहसुन भी फ्राई हो गया है। अब कढ़ी पत्ता फ्राई करेंगे। ये मैंने कढ़ी पत्ते की चार से पाँच स्टिक्स ली है। कढ़ी पत्ते को क्रिस्पी होने तक फ्राई करेंगे। तो आवाज़ सुनिए कि कढ़ी पत्ता अच्छे से क्रिस्पी हो गए हैं। तो अब सब फ्राई करने के बाद लास्ट में पोहे फ्राई करेंगे। ये मैंने आधा किलो मोटा पोहा लिया है। अब पोहे को फ्राई करते वक्त तीन ज़रूरी बातों का ध्यान रखना है। पहला कि तेल अच्छे से गर्म होना चाहिए, जिससे पोहे तेल को कम एब्जॉर्ब करेंगे। दूसरा, एक साथ कढ़ाई में ज़्यादा पोहे नहीं डालना है, जिससे तेल का टेम्परेचर कम हो जाएगा और पोहे ज़्यादा तेल एब्जॉर्ब कर लेंगे।
तीसरा, नेट में बिल्कुल थोड़े थोड़े करके पोहे डालें। गरम तेल में पोहे फ्राई होकर तुरंत ऊपर आ जाएंगे और अच्छे से फूले और कुरकुरे फ्राई होंगे। एक साथ ज़्यादा पोहे डाल देंगे तो सभी पोहे ठीक से फ्राई नहीं होंगे। फ्राई हो जाने के बाद पोहे को थोड़ा टॉस कर लें ताकि एक्स्ट्रा तेल नेट से बाहर निकल जाए। तो सारे पोहे फ्राई कर लिए हैं और पोहे अभी गर्म है, तो गरम-गरम पोहे पर पिसा मसाला डालकर अच्छी तरह मिक्स करेंगे, जिससे पोहे पर मसालों की कोटिंग अच्छी तरह से होगी। और हल्दी हींग को हमने फ्राई नहीं किया था तो गरम पोहे पर हल्दी हींग भी हल्के से भुन जाएंगे। अब ये सारी फ्राई की हुई चीज़ें डालने के पहले कढ़ी पत्ते को क्रश करके डालेंगे, जिससे नमकीन में कढ़ी पत्ते का बहुत ही अच्छा फ्लेवर आएगा। कढ़ी पत्ते को मैंने अच्छे से क्रश करके डाल दिया है। अब ये सारी चीज़ें डालकर अच्छी तरह से मिक्स करेंगे। इतने नमकीन के लिए मैंने जो भी मसाले का नाप बताया है वो बिल्कुल परफेक्ट है, लेकिन आपको खट्टा और चाहिए तो आप अमचूर पाउडर ऊपर से और ऐड कर सकते हैं। तीखे या मीठा कम लगे तो आप मिर्च और पिसी हुई शक्कर अपने हिसाब से एडजस्ट कर सकते हैं। नमक भी और चाहिए तो ऐड कर लें। और मैंने अभी तक एक्स्ट्रा तेल निकालने के लिए टिश्यू पेपर का इस्तेमाल नहीं किया है। आप बर्तन पर टिश्यू पेपर बिछाकर फ्राई की हुई चीज़ें डाल सकते हैं, जिससे एक्स्ट्रा तेल निकल जाएगा। मैं लास्ट में पेपर बिछाकर उसके ऊपर चिवड़ा फैला दूंगी और दो घंटा रहने दूंगी, जिससे एक्स्ट्रा तेल चिवड़े का निकल जाएगा। तो ये पूना का फेमस laxminarayan chiwda बनकर तैयार है और देखिए कितना कुरकुरा बना है। एयरटाइट कंटेनर में भरकर आप इसे तीन महीने तक स्टोर कर सकते हैं। गर्मा-गर्म चाय के साथ ये चिवड़ा बहुत ही मज़ेदार लगता है। तो आप भी पूना का फेमस laxminarayan chiwda बनाकर ज़रूर देखिए और आपको कैसा लगा मुझे कमेंट करके बताइए। रेसिपी पसंद आए तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करिए।